Hello dear students, MODALS के PART-3 में जो नाइन टेंथ के लिए उपयोगी है उसमें आपका स्वागत है। आइए आगे का वीडियो देखते हैं। Use of shall will. Shall will का प्रयोग फ्यूचर टेंस के फॉर्मेशन में किया जाता है। ये अपन जानते हैं पहले से, shall will का प्रयोग अपन फ्यूचर टेंस में करते हैं। शैल का प्रयोग फर्स्ट पर्सन आई वी के साथ और विल का प्रयोग सेकंड पर्सन या थर्ड पर्सन के साथ अपन प्योर फ्यूचरिटी को एक्सप्रेस करने के लिए करते हैं। जैसे I shall read this book, we shall go tomorrow, you will open a medicine shop, he will attend the function. इस तरीके का अपन यूज सामान्य रूप से करते हैं। तो MODALS में क्या होता है, फर्स्ट पर्सनल के पर्सन के साथ विल का प्रयोग करने पर प्योर फ्यूचरिटी का भाव व्यक्त नहीं होता, बल्कि इससे स्पीकर के इंटेंशन का भाव होता है, डिटर्मिनेशन यानी प्रबल इच्छा शक्ति का भाव, या प्रॉमिस या वार्निंग यानी वायदा या चेतावनी का भाव व्यक्त होता है। यानी सामान्य रूप से हम फ्यूचर टेंस के अंदर आई वी के साथ में शैल और शेष के साथ में विल लगाते हैं, लेकिन जब इसका यूज़ हम MODALS के हिसाब से करते हैं तो फर्स्ट पर्सन के साथ हम विल का प्रयोग करेंगे। जैसे I will buy a new flat, ये इंटेंशन है यानी इरादा हो गया। We will do और डाई, डिटर्मिनेशन है, हम करेंगे या मरेंगे। I will support you, वादा है। We will teach you a lesson, हम तुम्हें एक सबक सिखाएँगे, ये चेतावनी है, वार्निंग है। इसमें नंबर थर्ड आता है, सेकंड तथा थर्ड पर्सन के साथ में जो हम टेंसों में विल लगाते हैं इसमें शैल का प्रयोग कर देंगे, तो उसमें क्या होगा, स्पीकर का भाव जो आएगा वो ऑर्डर का आएगा, प्रॉमिस का आएगा, डिटर्मिनेशन का आएगा, वार्निंग का आएगा। जैसे you shall do it, this is my order, ये मेरा आदेश है। You shall enjoy my company, तुम मेरी कंपनी में आनंद लोगे, तुम मेरी कंपनी में बहुत अच्छे रहोगे, ये मेरा वादा है, this is my promise. Shivam says that he shall be cricketer, Shivam कहता है कि वो एक क्रिकेटर बनेगा। This is his determination, ये उसका एक दृढ़ संकल्प है, दृढ़ निश्चय है। If you disobey the traffic rules you shall be fined, I warn you, यानी मैं तुम्हें चेतावनी देता हूँ कि यदि तुम यातायात नियमों का उल्लंघन करोगे तो तुम्हें दंडित होना पड़ेगा। तो इसमें कुछ बातें याद रखने की हैं, तो उनको अपने को याद रखना है। मॉडर्न इंग्लिश ग्रामर में शैल और विल के बीच का अंतर प्रैक्टिकली समाप्त कर दिया है, यानी व्यवहारिक रूप से इनमें अब कोई अंतर है नहीं। आप शैल की जगह विल का प्रयोग कर सकते हैं। तो जब कभी शैल और विल के यूज़ में कंफ्यूजन या डाउट हो तो सभी पर्सन के साथ आपको विल का प्रयोग करना चाहिए। लेकिन इंट्रोगेटिव सेंटेंस में शैल और विल के प्रयोग में सावधान रहने की ज़रूरत होती है। इंट्रोगेटिव सेंटेंस में फर्स्ट पर्सन आई वी के साथ भी शैल का प्रयोग किया जाता है, ना कि विल का। जैसे shall I bring a glass of water of for you, Shall we attend the meeting, यानी कि जब हमारा इंट्रोगेटिव सेंटेंस हो तो हमें शैल या विल का ही प्रयोग करना चाहिए। बाकी हम सामान्य रूप से अगर हमें कोई कंफ्यूजन है तो हम विल का प्रयोग कर सकते हैं। इसी प्रकार जो इंट्रोगेटिव सेंटेंस होते हैं उसमें हम सेकंड पर्सन और थर्ड पर्सन के साथ में जो विल का यूज होता है तो यहाँ पे हम विल का ही यूज़ करेंगे, ना कि शैल का। जैसे will you attend this attend the programme, will they support me in the election, will he arrived in time, तो हम यहाँ विल का ही प्रयोग करेंगे इंट्रोगेटिव सेंटेंस में। और बाकी अफर्मेटिव सेंटेंस में हम शैल विल में से केवल विल का प्रयोग भी कर सकते हैं। Next modal use of must, इसके आप यूज देखें। टू एक्सप्रेस नेसेसिटी मीन्स आवश्यकता, कंपल्सन मीन्स अनिवार्यता। तो to express necessity compulsion in the present, यानी वर्तमान में या वर्तमान की आवश्यकता अथवा अनिवार्यता को व्यक्त करने के लिए must का यूज किया जा सकता है। जैसे I must go now, अब मुझे जाना होगा, यानी I have to go now, अब मुझे जाना ही है, तो ये इसमें अनिवार्यता है। You must to vacate the room immediately, आपको तुरंत या तत्काल ये कमरा खाली करना होगा। You have to vacate the room immediately. He must consult a good doctor at once, उसे एक तुरंत ही एक अच्छे डॉक्टर से परामर्श करना चाहिए या परामर्श करना होगा। ये एक अनिवार्यता है क्योंकि स्वास्थ्य ज़्यादा खराब हो गया तो इसका मतलब डॉक्टर से तुरंत मिलना है। He has to consult a good doctor at once, यानी ये इसका भाव समझाने के लिए आपको इंग्लिश में ही एक उदाहरण दिया हुआ है। यूज ऑफ must में सेकंड नंबर देखें, to express necessity compulsion in the future, वो था प्रेजेंट में फर्स्ट नंबर पे, ये है फ्यूचर में, यानी भविष्य की या भविष्य में आवश्यकता या अनिवार्यता को व्यक्त करने के लिए हम must का यूज करते हैं। जैसे I must go go by the end of this month, मैं इस महीने के अंत तक चला जाऊंगा, यानी कि ये एक अनिवार्यता है। I shall have to go by the end of this month. You must vacate the room by tomorrow, यानी आने वाला कल tomorrow. I must complete it by tomorrow evening, ये ये कार्य, यह चीज़ मैं कल शाम तक पूरा कर लूँगा। I shall have to complete it by tomorrow evening. तो ये भविष्य की अनिवार्यता या आवश्यकता को व्यक्त करने के लिए भी हम must का यूज़ करते हैं, यानी कि प्रेजेंट और फ्यूचर में कोई भी आवश्यकता हो या अनिवार्यता हो उसको व्यक्त करने के लिए हम must का यूज़ करेंगे। यूज ऑफ must में थर्ड नंबर देखिए, to express permanent ruling और प्रोहिबिशन। स्थायी निर्णय, आदेश या निषेध या मनाही व्यक्त करने के लिए भी हम must का यूज़ करते हैं। We must follow the traffic rules, ये परमानेंट रूल है, बिल्कुल स्थायी नियम है। We must not move in the wrong side of the road, ये परमानेंटली प्रोहिबिटेड है, बिल्कुल मनाही है कि हमें रोड के गलत साइड में नहीं चलना चाहिए। नंबर फोर देखें, to express emphatic advice determination, जोरदार सलाह हो या पक्का इरादा हो, इसको व्यक्त करने के लिए भी हमें must का यूज़ करना चाहिए। अब जैसे एम्फेटिक एडवाइस है, यानी कि इसकी किसी सलाह पर, यानी कोई भी बात कही जा रही है जो सलाह के रूप में है, लेकिन उस पर जोर दिया जा रहा है, तो you must give up smoking. अब ये सलाह है, लेकिन इसके अंदर आपको जोर दिया गया है कि आपको स्मोकिंग छोड़ देनी चाहिए या छोड़नी होगी। We must crush terrorist, determination है, हम जो आतंकवादी हैं उनका नाश करेंगे, तो समाप्त कर देंगे, संपूर्ण नाश करेंगे। तो यहाँ इसके अंदर हमारा दृढ़ निश्चय है, हमने संकल्प ले लिया है, तो यहाँ भी हमें must का यूज करना है। Next, to express a sense of duty, यानी कर्तव्य बोध के लिए, कर्तव्य बोध को व्यक्त करने के लिए, जैसे we must respect our elders, this is our duty, हमें हमारे बड़ों का सम्मान करना चाहिए। We must serve our country, this is our duty, यह भी हमारा, अ, देश की सेवा करनी चाहिए, तो ये हमारी ड्यूटी है। Number six, to express strong possibility, प्रबल संभावना को व्यक्त करने के लिए, there must be something wrong, कुछ न कुछ गड़बड़ है। There must be a mistake somewhere, कहीं गलती हो सकती है। There must be a school in the area, इस स्कूल क्षेत्र, इस क्षेत्र में स्कूल होगा। You must have read heard the name of Gandhi ji, आपने गांधी जी का नाम सुना होगा। You must have understood the feelings of your parents, तुम्हें अपने माता-पिता की भावनाओं को समझना होगा। तो इस तरह की जो हमारी पॉसिबिलिटी है, यानी प्रबल संभावनाएं हैं, और या फिर एक कर्तव्य बोध को व्यक्त करने के लिए हम must का यूज़ करते हैं, और इसमें शुड का भी यूज़ किया जाता है, ought to be का भी यूज़ किया जाता है, लेकिन अलग-अलग परिस्थितियों में जब हमारे पास विकल्प ही नहीं हो तो फिर must का यूज ही करना ज़्यादा ठीक रहता है। Third part of the modals has been complete. See you in next video with another modals. Bye.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.